नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका। मैं आपका दोस्त दिनेश निम्बावत। आज हम बात करेंगे साइकोलॉजी के अगले टॉपिक, अगले जो अधिगम का सिद्धांत है उस सिद्धांत को, अगले सिद्धांत को पढ़ते हैं। आज सिद्धांत लेते हैं क्रिया प्रसूत अधिगम सिद्धांत। बहुत महत्वपूर्ण है ये सिद्धांत भी, सवाल किसी न किसी तरीके से इसमें टपक जाता है तो आपको याद रखना। एक क्रिया प्रसूत अधिगम सिद्धांत, स्किनर ऑपरेंट कंडीशनिंग जो है थ्योरी, इसको देखेंगे। क्रिया प्रसूत जो है अधिगम सिद्धांत अपन देख रहे हैं और बीएफ स्किनर ने इसको दिया। क्रिया प्रसूत अधिगम सिद्धांत किसका है, इसको किसने दिया? बीएफ स्किनर ने दिया। और इसको देखते हैं, स्किनर ने दो प्रकार की क्रियाओं पर प्रकाश डाला है। कितने प्रकार की? दो। एक तो क्रिया प्रसूत, एक अधि उद्दीपन प्रसूत। एक तो क्रिया के द्वारा उत्पन्न, एक उद्दीपन, ठीक है। एक तो क्रिया क्रिया प्रसूत, एक उद्दीपन प्रसूत, ये आपको दोनों याद रखना है। याद याद रखिएगा, हम अपन बात करें क्रिया प्रसूत है तो एक तो क्रिया प्रसूत, एक उद्दीपन प्रसूत है, आपको दोनों शब्द याद रखने हैं। फिर बात करते हैं, जो क्रियाएं उद्दीपन के द्वारा होती हैं उन्हें उद्दीपन आधारित, जो क्रियाएं उद्दीपन, उद्दीपन क्या होता है? उद्दीपन क्या होता है? जो आपको कार्य करने के लिए प्रेरित करें, उद्दीपन दे। उद्दीपन का मतलब यही होता है, ठीक है, आपको कार्य करने के लिए बल दे, आपको उस कार्य के लिए तत्पर करें, उद्दीपन होता है। तो जो क्रियाएं उद्दीपन के द्वारा होती हैं वे उद्दीपन आधारित होती हैं और क्रिया प्रसूत का संबंध जो है उत्तेजना से होता है। देखो उद्दीपन, आपने उद्दीपन दिया, ठीक है। अब जो क्रिया का जो संबंध होगा ना, क्रिया प्रसूत का संबंध होता है उत्तेजना से। उद्दीपन मिला, उत्तेजित हुआ, क्रिया प्रसूत। फिर बात करते हैं ये ये सिद्धांत के बारे में और कुछ जानते हैं। ये जो सिद्धांत है थॉर्नडाइक के चयन व संयोजन सिद्धांत पर आधारित है। थॉर्नडाइक का सिद्धांत है चयन वो संयोजन सिद्धांत पर आधारित है और इसे कार्यात्मक प्रतिबद्धता सिद्धांत भी इसको कहा जाता है। कार्यात्मक प्रतिबद्धता सिद्धांत और the behaviour of organise organisation जो है ये पुस्तक है। और, और दूसरी जो है बियॉन्ड फ्रीडम एंड डिग्निटी, ये पुस्तक भी किसकी है? स्किनर की है। आपको दोनों याद रखना है। और कार्यात्मक प्रतिबद्धता सिद्धांत भी इसको कहा जाता है। और ये जो है चयन और संयोजन सिद्धांत पर आधारित है, जो, जो कि किसका है? थॉर्नडाइक का है। अब बात करते हैं स्किनर के प्रयोग। स्किनर के प्रयोग देखें, स्किनर ने किस तरीके से प्रयोग किया वो देखते हैं। अभिप्रेरणा, मोटिवेशन से उत्पन्न क्रियाशीलता ही सीखने के लिए क्या है? उत्तरदायी है। अभिप्रेरणा यानी कि मोटिव, आपको जो मोटिवेशन से उत्पन्न क्रियाशीलता ही क्या है, सीखने के लिए उत्तरदायी है। कि ये इसका मतलब सीधे सा मतलब है कि आपको तभी सीख पाएंगे जब आपको अभिप्रेरणा मिले उस किसी कार्य के लिए, क्या अभिप्रेरित हो तब आप सीख पाएंगे, ये कहना चाहते हैं ये।
अब जो है इन्होंने प्रयोग किस किस पर किया ये देखते हैं। चूहे वो कबूतरों पर इन्होंने प्रयोग किया, चूहे कबूतरों पर। प्राणियों में दो प्रकार के व्यवहार पाए जाते हैं। कितने प्रकार के पाए जाते हैं? दो प्रकार के। एक तो अनुक्रिया, ठीक है, दूसरी क्रिया प्रसूत। दो प्रकार के जो है व्यवहार पाया जाता है, एक तो अनुक्रिया होती है और दूसरा क्रिया प्रसूत। अब देखिए अनुक्रिया का जो है संबंध उत्तेजना से होता है। उत्तेजित होंगे आप, अनुक्रिया करेंगे, क्रिया करेंगे। अनुक्रिया का संबंध किससे होता है? उत्तेजना से। और क्रिया प्रसूत का जो संबंध होता है किसी ज्ञात उद्दीपन से नहीं होता, आपको ज्ञात नहीं होता क्रिया प्रसूत से जो है इसका संबंध। क्रिया प्रसूत को केवल अनुक्रिया की दर से मापा जाता है कि अनुक्रिया कितनी बार कैसे कैसे अनुक्रिया की गई है उसकी दर से क्रिया प्रसूत को मापा जाता है। ठीक है, स्किनर ने चूहों पर प्रयोग किए। स्किनर ने किस पर किए? चूहों पर प्रयोग किए। देखिएगा चूहों पर किस तरीके से प्रयोग किया। एक बक्सा बनवाया और लीवर व चूहे का पैर पड़ते ही जो है खट की आवाज़ होती थी। एक इन्होंने एक बक्सा बना लिया, एक लीवर था जिस पर अगर पैर पड़ता है तो यहाँ से खट की आवाज़ आती थी और इस ध्वनि को सुन चूहा आगे बढ़ता, ठीक है, और उसे प्याले में क्या मिलता? भोजन मिलता। बात, एक बक्सा बनाया, बक्से में एक लीवर है, यहाँ अगर पैर पड़ता है तो यहाँ से खट की आवाज़ आती है और खट की आवाज़ को सुनकर चूहा जो आगे बढ़ता है तो वो उसे क्या मिलता है? भोजन मिलता है। ठीक है, ये भोजन चूहे के लिए क्या करता है? प्रबलन का कार्य करता है, रेनफोर्समेंट का कार्य करता है, ये उसे प्रबलन देता है, रेनफोर्समेंट मिलता है उसको, प्रबलन मिलता है, ठीक है, तो कार्य करता है। चूहा भूखा होने पर प्रणोदित होता है, यानी चूहा भूखा होगा, प्रणोदित मतलब खुद ही ड्राइव्ड हो जाता है, वो खुद चालक निर्मित हो जाता है, यानी कि जैसे उसको भूख लगी वहाँ उसे याद आ गया कि हाँ अब वैसा करना पड़ेगा। चलिए अब बात करते हैं इस प्रयोग से निष्कर्ष क्या निकला वो देखते हैं। लीवर दबाने की क्रिया चूहे के लिए क्या हो गई? सरल हो गई। एक बार एक, एक दो बार में प्रॉब्लम हुई उसको, फिर जैसे ही भूख लगती वो क्या करता, लीवर दबा देता और खट की आवाज़ आती और उसे भोजन मिल जाता। अब अनुक्रिया पुरस्कार या दंड प्राप्ति का साधन बनती है। अनुक्रिया क्या होती है? आप अनुक्रिया करते हैं, ठीक है, आपने अनुक्रिया की, या तो आपको पुरस्कार मिलेगा या आपको दंड मिलेगा। सीधी सी बात, अगर अनुक्रिया जो आपकी पॉजिटिव है, अच्छी है, तो आपको पुरस्कार मिल जाएगा, अगर गलत दिशा में है तो आपको क्या मिलेगा? दंड मिल जाएगा। इसलिए इसे नैमित्तिक अधिगम, नैमित्तिक अधिगम या इंस्ट्रूमेंटल और लर्निंग भी इसको कहा जाता है। ये सवाल, ये शब्द याद रखिएगा, इस शब्द को पूछा जाता है, ठीक है। क्रिया प्रसूत अधिगम सिद्धांत को नैमित्तिक अधिगम या इंस्ट्रूमेंटल लर्निंग कहा जाता है और इसे रिक्त प्राणी उपागम भी कहा जाता है। रिक्त प्राणी उपागम कौन से सिद्धांत को कहा जाता है? स्किनर के। और नैमित्तिक अधिगम, इंस्ट्रूमेंटल जो है लर्निंग, तीनों नाम किसके हैं? क्रिया प्रसूत अधिगम सिद्धांत जो कि किसका है? स्किनर का है।
चलिए फिर आगे बात करते हैं। लीवर बार बार देखो, लीवर को अगर बार बार दबाया जाता है अतः निरीक्षण क्या हो जाता है, सरल हो गया। लीवर दबाने में अन्य क्रिया निहित नहीं होती, दूसरी कोई क्रिया नहीं होती। लीवर दबाने की क्रिया का आभास उसको हो जाता है। ठीक है, अब देखें, यदि किसी क्रिया के बाद कोई बल प्रदान करने वाला उद्दीपन मिलता है तो उस क्रिया की शक्ति में वृद्धि हो जाती है। अगर आपने कोई क्रिया की, क्रिया इन्होंने क्या की, खटके को दबाया, चूहे ने क्या किया, उस खटके को दबाया और खटके की आवाज़ आई और भोजन मिल गया। और भोजन क्या मिला, भोजन क्या था, कौन सा काम कर रहा था यहाँ के लिए, उद्दीपन का कार्य कर रहा था। ठीक है, तो भोजन का जैसे ही उद्दीपन का कार्य करता तो क्रिया में क्या हो जाती है, वृद्धि हो जाती है क्रिया शक्ति में। अगर यहीं अगर उसको यहाँ उद्दीपन नहीं है मिलता या भोजन नहीं मिलता तो क्रिया जो क्रिया की शक्ति में क्या हो जाती है, कमी हो जाती है। अब बात करते हैं बिग्गी, एम एल बिग्गी क्या कहते हैं इसके संदर्भ में, वो देखिएगा। क्रिया प्रसूत अनुबंधन अधिगम की एक प्रक्रिया है जिसमें प्रक्रिया है देखिए कि जिसमें सतत या संभावित अनुक्रिया होती है जो निरंतर चलती रहती है, उसे समय क्रिया देखिएगा, उसे समय क्रिया प्रसूतता की शक्ति बढ़ जाती है। इससे क्या होता है, ये सतत चलती रहती है और संभावित अनुक्रिया होती है। इससे क्या होती है, जो समय क्रिया प्रसूतता जो की है शक्ति बढ़ जाती है। फिर बात करते हैं स्किनर इसके संदर्भ में क्या कहते हैं, व्यवहार प्राणी या उसके अंश की इसी संदर्भ में गति से। देखिएगा, व्यवहार जो होता है प्राणी या उसके अंश में इसी प्रकार से संदर्भ में गति होती है। ये गति या तो प्राणी में स्वयं निहित होती है या तो किसी बाहरी उद्देश्य या शक्ति से के क्षेत्र से मानी होता। क्या आपको उद्दीपन मिलता रहता है, यानी कि भोजन, आपको कोई भी लक्ष्य है उस लक्ष्य के प्रति आप खुद जो मोटिव होते रहते हैं, अभिप्रेरणा आपको अंदर से मिलती है। आपको अंदर से अभिप्रेरणा जब मिलती है तो आप किसी कार्य को करने के लिए क्या होते हैं, क्रियाशील होते हैं। तो आपको अंदर से क्या मिल जाती है, ये कहना यही चाहते हैं। ये क्रिया आपके अंदर निहित होती है, कौन सी, उद्दीपन वाली, और फिर उद्दीपन के प्रति आप क्या होते हैं, क्रियाशील होते हैं, आपके लक्ष्य को पा लेते हैं। या फिर या फिर बाहर से जब कोई आपको एक्सटर्नली कोई कह दे, कोई दबाव डाल दे, ठीक है, या भौतिक वस्तुओं का लालच हो या भौतिक वस्तुओं का लक्ष्य हो, तो भी क्या होता है, वो एक क्या उद्दीपक का कार्य करता है। फिर बात करें क्रिया प्रसूत अनुबंधन और अनुबंध और शिक्षा, इसके संदर्भ में देखें इन, इनका अनुबंध क्या है और शिक्षा के क्षेत्र में देखें। ये शिक्षा ये जो है सीखने का स्वरूप प्रदान करता है, शब्द भंडार बढ़ाने में सहायक है और अभिक्रमित अधिगम प्रोग्राम्ड लर्निंग इसकी ने आगे दिया हुआ देखिएगा, आगे बात करेंगे इसकी और। अभिक्रमिक प्रोग्राम्ड जो है ये प्रोग्राम्ड लर्निंग, और इसे स्किनर का जो है द्विकारक सिद्धांत भी कहा जाता है इसको, स्किनर का द्विकारक सिद्धांत, सिद्धांत स्किनर का द्विकारक सिद्धांत है। और इसे निदानात्मक परीक्षण, ये शिक्षा के संदर्भ में देख रहे हैं किस संदर्भ में ये उपयोगी हो सकता है शिक्षा में। निदानात्मक परीक्षण शिक्षण कह सकते हैं। निदानात्मक का मतलब क्या होता है, निदानात्मक का मतलब है, सब निदान का मतलब होता है सबसे पहले जो समस्या है वो समस्या को पहचानना निदान कहलाता है और उसका उपचार करना उपचार है ही। परिणाम की जानकारी, पुनर्बलन, संतोष और पद विभाजन, ये शिक्षा के क्षेत्र में है। अब देखिएगा, अपन ने इसकी जो है दोनों बुकों को देख लिया था। अब देखें, स्किनर के अनुसार अभिप्रेरणा से उत्पन्न क्रिया ही सीखने के लिए क्या है, उत्तरदायी है। सबसे पहले ही हमने इसको देखा था। चलिए, ये जो अधिगम के जितने सिद्धांत थे उन सिद्धांतों की बात हमने कर ली। I hope ये आपको पसंद आया होगा। अगर ऐसा है तो इस वीडियो को आप लाइक करें, कमेंट करें और शेयर ज़रूर करें। ये जो भी नोट्स हैं ये पी डी पाठक की बुक से लिए गए नोट्स हैं, मेरे खुद के द्वारा बनाए गए हैं। अगर आपको मटेरियल अच्छा लगे तो प्लीज़ आपका प्यार दीजिएगा और इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। नमस्कार।